Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो इससे पिछले वीडियो में हम लोगों ने node js का बेसिक सेटअप कर लिया था। तो ये हमारा बेसिक सेटअप था और ये सिंपली हमने एक गेट की एपीआई बना दी थी जो कि हमने रन करके देखी थी with the help of browser से हमने रन करके देख लिया था। और तो नेक्स्ट में हम लोग करने वाले हैं, अब mongodb के साथ कनेक्शन करने वाले हैं और कुछ CRUD operations हम लोग करने वाले हैं प्रोडक्ट्स के लिए। यानी हम एक सिंगल प्रोडक्ट ऐड करेंगे, फिर ऐड करने के लिए, डिलीट करने के लिए, ये सारे जो भी बेसिक ऑपरेशंस होते हैं वो सारे हम करने वाले हैं इसी वीडियो में। तो चलिएगा इस इसके लिए हम लोग को mongoose की ज़रूरत पड़ती है जो कि मैंने पहले ही इंस्टॉल कर लिया। आप सिंपली mongoose इंस्टॉल करने के लिए आपको सिंपली बस ये कमांड रन करनी है, npm install mongoose, और mongoose हमारा इंस्टॉल हो जाएगा। हुआ या नहीं ये देखने के लिए आप लोग सिंपली अपनी डिपेंडेंसीज में जाके देख सकते हैं कि mongoose इंस्टॉल हो चुका है। चलिए, तो पहले मैंने mongoose को रिक्वायर कर लिया और फिर मैं एक सिंपल अलग फाइल बना लेता हूँ। इसका नाम लिख देता हूँ मैं db.js, यानी इसके अंदर मैं डेटाबेस कनेक्ट करने का लॉजिक बस लिखने वाला हूँ। और यहाँ से मैं इसको हटा देता हूँ, मैं अलग फाइल में लिखने वाला हूँ। तो इसको हम लिख लेते हैं const db equal require, क्योंकि हम लोग हैं सेम ही फाइल के अंदर, तो डॉट स्लैश db इसको मैंने यहाँ पे रिक्वायर कर लिया। तो ये जैसे ये फाइल चलेगी तो ये ये वाली फाइल भी चल जाएगी और इसके अंदर से डेटाबेस का कनेक्शन हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि mongoose इसमें हम लोग कैसे कनेक्शन कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग को डिफाइन करना होता है, चलिए देख लेते हैं क्विक स्टार्ट में। सो mongoose connection के लिए हम लोग सिंपली लिख सकते हैं mongoose dot connect. तो इसके अंदर कनेक्ट मेथड होता है, इसकी हेल्प से हम सिंपली कनेक्ट कर सकते हैं। तो पहले mongoose रिक्वायर करना होगा, const mongoose const mongoose equal require mongoose, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो अब इस mongoose का यूज़ करते हुए हम लोग लिख सकते हैं mongoose dot connect और इसके अंदर हम लोग को अपना यूआरएल पास करना होता है। तो हमारा यूआरएल क्योंकि हम कंपास की हेल्प से यूज़ कर रहे हैं, आप कंपास या रोबो थ्री डी जिसकी हेल्प से भी करना चाहे कर सकते हैं। आप ये डाउनलोड कर सकते हैं सिंपली mongodb कंपास, और mongodb आपके सिस्टम पे इंस्टॉल होना चाहिए। जैसे आप सिंपली mongodb इंस्टॉल कर सकते हैं, mongodb की वेबसाइट पे जाकर वहाँ से आप सिंपली जैसे कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं वैसे ही सिंपली आप ये इंस्टॉल कर सकते हैं। मतलब बस डाउनलोड ही करना है, डाउनलोड करने के बाद वो आपके सिस्टम में आ जाएगा और इंस्टॉल है या नहीं वो आप कंपास की हेल्प से देख सकते हैं। अगर कंपास में आपको कुछ डेटाबेसेस दिख रहे हैं तो इसका मतलब ये इंस्टॉल है, अगर आपको डेटाबेसेस नहीं दिख रहे हैं तो इसका मतलब ये इंस्टॉल नहीं है।
चलिए, तो उसका <clears throat> क्योंकि लोकल होस्ट के साथ जब हम कनेक्ट करते हैं तो उसका एड्रेस कुछ इस टाइप से होता है। जब क्लाउड पे या दूसरा कुछ इंस्टॉल करते हैं, यूज़ करते हैं, तो उसका यूआरएल अलग होता है। सो इसका यूआरएल है mongodb colon slash slash local host सत्ताईस जीरो सत्रह स्लैश टेस्ट। अभी के लिए मैं टेस्ट डी बी कुछ भी नाम रख सकता हूँ, ये मेरे डेटाबेस का नाम होगा जो कि मुझे दिख जाएगा यहाँ पे साइड में, जो मेरे डेटाबेसेस हैं, जैसे टेस्ट डेटाबेस है, टू टू डी बी था अभी, तो इस टाइप से उसके अंदर कुछ टेबल्स होंगी, उन टेबल्स के अंदर कुछ डॉक्यूमेंट्स होंगे। और जैसे ये कनेक्ट होगा मैं एक कॉल बैक फंक्शन लिख लेता हूँ, ठीक है। इफ़ नो एरर, अगर कोई एरर नहीं आती है तो मैं इस कंसोल पे प्रिंट कर दूंगा कि डीबी कनेक्टेड, या कोई भी मैसेज आप पास कर सकते हैं जिससे आपको पता चल जाए कि डेटाबेस कनेक्ट हो चुका है सक्सेसफुली। चलिए देखते हैं हमारा ये कनेक्ट होता है या नहीं। इस सर्वर को हम स्टॉप करते हैं और फिर से रन कर देते हैं। अब ये कोड चलेगा, डीबी वाली फाइल चलेगी, और डीबी वाली फाइल जैसे ही चलेगी तो डीबी कनेक्टेड का देखिए मैसेज हमारे पास आ गया। अगर हम कुछ यूआरएल गलत कर देते या एरर कर देते, देखिए इस केस में क्या होगा, इस बार डेटाबेस कनेक्ट नहीं होगा। हमें दोबारा से रन करके देखते हैं। देखिए शॉपिंग बैकएंड तो रन हो गया लेकिन डेटाबेस कनेक्ट नहीं हुआ, उसका मैसेज हमारे पास नहीं आया क्योंकि हमने ये एरर गलत पोर्ट नंबर या चीज़ें कुछ गलत डाल देंगे तो ये गलत नहीं कनेक्ट होगा। तो इस बार इसको मैं ठीक करता हूँ, अब रन करते हैं। तो चलिए पहला काम तो हो गया, डेटाबेस के साथ कनेक्ट हो गया। अब दूसरा, हमें उसके अंदर अपने डेटाबेस तो हमारा बन गया, वहाँ जाके देखेंगे तो वहाँ पे जो हमारा नाम था डेटाबेस का क्या था, हमारा डेटाबेस का नाम था टेस्ट डीबी। तो अभी ये क्रिएट नहीं हुआ क्योंकि इसके अंदर अभी कोई टेबल नहीं है, जब तक टेबल नहीं बनी तब तक ये क्रिएट नहीं होता है। तो टेबल को हम लोग बोलते हैं मेनली मॉडल्स या टेबल्स, तो वो हम सारी एक ही फोल्डर के अंदर रखने वाले हैं। तो वहाँ मैं कर देता हूँ उसका नाम मॉडल्स, और मॉडल के अंदर प्रोडक्ट मॉडल डॉट जे एस। तो मैंने एक बना लिया मेरा मॉडल, यानी जिसके अंदर मैं डेटा सेव करूँगा। तो चलिए हम इसको क्रिएट कर लेते हैं। तो मॉडल्स हम लोग कैसे क्रिएट करते हैं, अब मॉडल जो टेबल होती है, टेबल के अंदर भी दो पार्ट होते हैं, एक तो उसका टॉप हेडिंग और नीचे उसका डेटा। सो डेटा तो जब हम बाद में फिल करेंगे उसके अंदर, उसके पहले हम लोग क्या करेंगे, हमारा एक स्कीमा बना देंगे।
तो उसके लिए सबसे पहले क्या करना है, हमने mongoose को इंपोर्ट कर लिया। फिर mongo, ये जो mongoose था हमारा, इसके अंदर से हमने स्कीमा ले लिया, क्योंकि हमें टेबल की जो हम पहली टेबल बनाने जा रहे हैं उसकी हेडिंग के लिए हम लोगों ने ले लिया है डेटा। तो अब हमारे पास जो फील्ड्स होंगे वो हम लोग किसी भी टाइप के रख सकते हैं, टाइटल, ऑथर, बॉडी, स्ट्रिंग, इस टाइप से रख सकते हैं, लेकिन हमें इस टाइप के ये सब नहीं चाहिए। तो हम लोग को जिस टाइप का चाहिए हम ऐसा बना लेते हैं। तो ये सारा मैं हटा देता हूँ। और ये हमारा जो स्कीमा, ये किसका स्कीमा, प्रोडक्ट का स्कीमा, वो जस्ट सैम्पल के लिए था कि हम ऐसे क्रिएट करना होता है। तो const product schema is equal to new schema. और स्कीमा के अंदर हमारे पास क्या क्या चीज़ें होने वाली हैं, क्योंकि अब हम एक प्रोडक्ट के लिए हम लोग क्या क्या सेव करने वाले हैं। एक तो यूआरएल उसका होगा, तो यूआरएल उसका किस टाइप का होगा, स्ट्रिंग टाइप का, या तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं टाइप स्ट्रिंग, या फिर डायरेक्ट स्ट्रिंग भी लिख सकते थे। तो यूआरएल होगा और दूसरा हमारे पास उसका नेम होगा, कैटेगरी होगी। चलिए प्रोडक्ट का कुछ नेम होगा, शॉर्ट में लिख देता हूँ स्ट्रिंग, और कैटेगरी होगी उसकी, कैटेगरी भी सिंपली स्ट्रिंग ही होगी, यूआरएल नेम स्ट्रिंग। और चलिए और क्या क्या हम रख सकते हैं, सेलर और उसका प्राइस। इसका सेलर कौन रहेगा, ये स्ट्रिंग टाइप का होगा, और और था हमारा प्राइस, प्राइस हमारा सिंपली नंबर रहेगा। ठीक है, इस टाइप से भी लिख सकते हैं, टाइप स्ट्रिंग टाइप नंबर, या फिर डायरेक्ट भी लिख सकते हैं। और ये चीज़ें एरे और ऑब्जेक्ट भी हो सकती हैं, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है, सिंपल ये स्ट्रिंग टाइप ही होंगी। तो एक यूआरएल लिखा हमने, नेम लिखा, कैटेगरी, सेलर। अब इसको हम लोगों ने क्या कर देना, यहाँ से एक्सपोर्ट कर देना। तो जो हमारा प्रोडक्ट स्कीमा है इसको हमने बना के यहाँ से एक्सपोर्ट कर दिया है। तो ये सिंपली हमने प्रोडक्ट स्कीमा क्रिएट किया, अभी हमने मॉडल नहीं बनाया, क्योंकि स्कीमा का मतलब होता है कि जो ऊपर की जो हेडिंग होती है हमारे टेबल की वो बस अभी क्रिएट की है। तो उसके आगे का पार्ट कैसे करते हैं वो हम नेक्स्ट देखते हैं। चलिए इस टाइप से हम लोग क्रिएट करते हैं। तो उसके लिए हमारे पास ये मेथड है डॉट मॉडल मेथड।
ये हम क्रिएट करते हैं कुछ इस टाइप से। तो चलिए अब हम लोग करते हैं mongoose डॉट मॉडल, और मॉडल का नाम हम लोग यहाँ पे पास करने वाले हैं क्योंकि हमारे इसके अंदर प्रोडक्ट सेव होंगे तो ये प्रोडक्ट मॉडल हो जाएगा। प्रोडक्ट मॉडल, प्रोडक्ट मॉडल तो हमारी टेबल तो बन गई, लेकिन उस टेबल की जो हेडिंग होगी वो कैसी होगी, वो प्रोडक्ट स्कीमा जैसा हमने डिफाइन किया था ऐसा होगा वो। तो इसको हम पास कर देते हैं। तो इसके अंदर से हम लोगों ने क्या करना है, module dot exports equal to, तो यहाँ से हमने इसको क्रिएट भी किया और एक्सपोर्ट भी कर दिया क्योंकि हम इसी के अंदर नहीं यूज़ करने वाले, हम लोग इसको कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अब ये एक तरह से हमारे पास एक टेबल क्रिएट हो गई। इस टेबल के अंदर हम डेटा सेव कर सकते हैं और यहाँ से डेटा गेट भी कर सकते हैं। तो प्रोडक्ट्स नाम से बना लेते हैं क्योंकि बहुत सारे प्रोडक्ट्स होंगे हमारे टेबल के अंदर, तो हमने प्रोडक्ट्स नाम से ये बना लिया। और एक पैकेज और हम इंस्टॉल कर लेते हैं जो हमारे सर्वर को ऑटो रिफ्रेश करता रहेगा, उसको हम लोग बोलते हैं नोडमॉन। नोडमॉन जैसे और भी पैकेजेस होते हैं, सिंपली मेजरली यही यूज़ करते हैं। और जो मेरा पैकेज जैसे है वहाँ पे मैं नोड की बजाय इस बार नोडमॉन से रन करूँगा। ठीक है, नोडमॉन क्या करता है, चेंजेस को डिटेक्ट करता रहता है और जैसे ही कोई चेंज होता है इस सर्वर को रिफ्रेश कर देता है, वरना हमको स्टॉप करके दोबारा से स्टार्ट करना पड़ता है। ये इंस्टॉल हो चुका है। अब मैं npm स्टार्ट करूँगा तो इस बार नोडमॉन से चलेगा, क्योंकि npm स्टार्ट वो जाए स्टार्ट कमांड के पास जाएगा और स्टार्ट कमांड क्या कहती है कि नोडमॉन की हेल्प से रन कर दो इंडेक्स फाइल को। ये वाली फाइल रन हो जाएगी, इसके थ्रू डेटाबेस वाली फाइल कनेक्ट हुई। और अब हमने जो हमारा मॉडल है वो तो बना लिया है, अब हम डेटा सेव कर सकते हैं इसके अंदर। तो चलिए डेटा सेव करने के लिए हम लोग कुछ कंट्रोलर्स बनाते हैं। ठीक है, कंट्रोलर्स कौन से होते हैं, ये वाले फंक्शन होते हैं जो लॉजिक को कंट्रोल करते हैं। मतलब इस राउट पे ये वाला फंक्शन चलना चाहिए, इस फंक्शन के अंदर क्या हो रहा है वो सब हम यहाँ यहाँ लिखेंगे, एक ही जगह नहीं लिखते, अलग अलग लिखेंगे। तो इसके अंदर हम प्रोडक्ट से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होंगी वो लिखेंगे, प्रोडक्ट कंट्रोलर डॉट जेएस। ठीक है, और इसके अंदर से जो भी फंक्शन लिखेंगे सबको एक्सपोर्ट कर देंगे, module dot export, module dot export dot, अब यहाँ से एक फंक्शन बनाते हैं ऐड प्रोडक्ट। ये फंक्शन होगा कुछ हमारा इस टाइप का।
जो कि एक्सेप्ट करेगा रिक्वेस्ट और रेस्पॉन्स। जैसे वहाँ से हम लोग क्या कर रहे थे, रेस्पॉन्स सेंड कर रहे थे, ऐसे ही हम लोग यहाँ से कुछ रेस्पॉन्स सेंड कर देते हैं जिससे हम पता लग जाए कि हम इस वाले फंक्शन की बात कर रहे हैं। So module dot export dot add product, तो ये फंक्शन मैंने यहाँ से एक्सपोर्ट कर दिया है। अब इसको हम कहीं से भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब यहाँ पे मैं एक एपीआई बनाता हूँ ऐप डॉट गेट की, फिलहाल अभी देखिए, और इसका नाम रहेगा स्लैश ऐड प्रोडक्ट। और इस पे जो फंक्शन कॉल होगा वो कौन सा फंक्शन कॉल होगा, जो प्रोडक्ट कंट्रोलर के अंदर है। तो उसके लिए पहले मुझे फाइल को इंपोर्ट करना पड़ेगा प्रोडक्ट कंट्रोलर को, फिर मैं यूज़ कर सकता हूँ। तो सबसे पहले मैं प्रोडक्ट कंट्रोलर को इंपोर्ट कर लेता हूँ, रिक्वायर करता हूँ डॉट सेम फाइल में मेरे पास कंट्रोलर्स हैं और कंट्रोलर्स के अंदर मेरा प्रोडक्ट कंट्रोलर है, मुझे ये वाला चाहिए। और इस प्रोडक्ट कंट्रोलर के अंदर जो मेरा फंक्शन है, कौन सा फंक्शन है वो, ऐड प्रोडक्ट, देखिए ऐड प्रोडक्ट, तो उसको मुझे कॉल करना है। यानी जैसे ही मैं ये वाला यूआरएल हिट करूंगा तुरंत क्या होगा, प्रोडक्ट कंट्रोलर के अंदर से जो ऐड प्रोडक्ट वाला फंक्शन है ये वाला फंक्शन रन हो जाएगा। और ये फंक्शन कर क्या रहा है, ये तुरंत रेस्पॉन्स सेंड करेगा कि ऐड प्रोडक्ट में हमें इन ऐड प्रोडक्ट, आप ऐड प्रोडक्ट के अंदर है, ठीक है। चलिए इसको सेव कर देता हूँ, इसको भी सेव कर देता हूँ। अब देखते हैं हम लोग इस गेट की एपीआई को हिट करके देखते हैं। प्रोडक्ट्स वाली तो हिट हो चुकी है, वो है हमारी add minus P R O D U C T product, add product. तो इन ऐड प्रोडक्ट देखिए यहाँ पे हमें एक स्ट्रिंग रेस्पॉन्स मिल गया, यानी हम यहाँ तक पहुँच चुके हैं। इस फाइल में यहाँ से हमने कंट्रोलर को रिक्वायर किया। अब डायरेक्टली जैसे हम ये सब चीज़ें यहीं पे कर रहे थे ना, ये नहीं करने वाले अब हम तो। और ये गेट की जो एपीआई होती है, क्योंकि हम कुछ ऐड करने वाले तो ये गेट की नहीं होगी, ये पोस्ट की एपीआई होगी। तो app dot post slash add product, product controller के अंदर चलते हैं। अब ऐड प्रोडक्ट के अंदर गए, यहाँ पे हम लोग आ रहे आ गए। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, पहले जो भी यूज़र से जो हमें रिक्वेस्ट में जो डेटा मिलने वाला है, अब वो डेटा हमें एक्चुअली मिलेगा किसके अंदर, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी के अंदर। तो यहाँ से हम लोग लेते हैं कौन सा data equal request dot body, ठीक है। और इसको सबसे पहले हम लोग कंसोल करा देते हैं कि ये डेटा है क्या जो हमें मिलेगा रिक्वेस्ट बॉडी में, या फिर इतना ना करके हम डायरेक्ट भी रिक्वेस्ट को कंसोल करा सकते हैं, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी को करा लेते हैं।
जो कि लाइन नंबर फाइव पे हम लोग कर रहे हैं चेक करने के लिए। अब क्योंकि ये पोस्ट की रिक्वेस्ट है तो ये ब्राउज़र से हम टेस्ट नहीं कर सकते, इसके लिए हमें पोस्टमैन की ज़रूरत होगी। ये हमारा पोस्टमैन है, चलिए यहाँ से हिट कर लेते हैं एपीआई। चलिए पोस्ट की एपीआई है और अभी इस एपीआई के अंदर अभी हमने कोई डेटाबेस को कॉल नहीं किया। अभी क्या किया, सिंपली बस इस फंक्शन तक हम लोग आए, हमने फंक्शन को अलग किया बस। यहाँ से जो काम हम ये डायरेक्टली यहीं पे लिख रहे थे वो हमने बस अलग फाइल के अंदर लिख के कॉल किए हैं यहाँ पे। अब यहाँ से हम लोग करेंगे जो भी करेंगे, तो पहले इसके पहले इसको हम चेक कर लेते हैं कि ये रन हो भी रहा है या नहीं। चलिए, तो ये गेट की एपीआई नहीं है, ये पोस्ट की एपीआई है, तो पोस्ट की एपीआई ऐसे हिट होगी H T T P colon slash slash local host और ये थ्री थाउजेंड वन है और स्लैश एड प्रोडक्ट इसका एंड पॉइंट है। और बॉडी के अंदर डेटा हम यहाँ से भेजेंगे बॉडी, और रॉ डेटा भेजने वाले हम लोग, और टेक्स्ट नहीं जेसन फॉर्मेट में डेटा भेजेंगे। तो अभी हम कोई डेटा भेज नहीं रहे तो सिंपली मैं सेंड पे क्लिक कर देता हूँ, तो मुझे रेस्पॉन्स मिल गया कि इन एड प्रोडक्ट, यानी अब मैं डेटा भेज सकता हूँ। ठीक है, इस एपीआई से मुझे रेस्पॉन्स मिल रहा है। अब सबसे पहले यहाँ से डेटा हम लोग गेट कर लेते हैं। डेटा हमारे पास यहाँ तक आ जाएगा तो फिर हम डेटाबेस में सेव करेंगे अगले स्टेप में। सबसे पहले हम लोग क्या करना है, हमें रिक्वेस्ट में डेटा गेट कर लेना है। अब डेटा किस फॉर्मेट में होना चाहिए, जो प्रोडक्ट का मॉडल था उस फॉर्मेट में होना चाहिए। चलिए, तो यहाँ से हम लोग जो डेटा पास करेंगे वो हमारा किस फॉर्मेट में होगा, इसमें एक यूआरएल होगा, यूआरएल, ठीक है, और दूसरा हमारे पास नेम होगा, तीसरा हमारे पास कैटेगरी होगी। नेम हुआ, यूआरएल हुआ, कैटेगरी हुआ, और हमारे पास सेलर, सेलर होगा, और हमारे पास होगा प्राइस, प्राइस। ये सब डबल कोट्स में लिखना है क्योंकि ये जेसन फॉर्मेट है। प्राइस में हम लोग टेन लिख देते हैं, सेलर में हम लोग लिख देते हैं सेलर वन, एस वन लिख देते हैं फिलहाल। और कैटेगरी में कैट वन, नेम के अंदर नेम वन, यूआरएल के अंदर हम लोग डाल देते हैं कोई एक यूआरएल। चलिए यहाँ से मैं एक यूआरएल ले लेता हूँ इमेज का।
कंट्रोल सी, यूआरएल के अंदर मैं ये यूआरएल डाल देता हूँ। ठीक है, ये यूआरएल मैंने डाल दिया। अब इसको हम हिट करेंगे। ठीक है, अब इस एपीआई को हम हिट कर देते हैं और अपने कंसोल पे यहाँ पे यहाँ पे हम लोग चेक करेंगे कि क्या डेटा हमें मिल रहा है, क्योंकि हमने इसके अंदर क्या किया हुआ, सिंपली कंसोल किया हुआ रिक्वेस्ट बॉडी को पाँच नंबर पे। ठीक है, चलिए अभी हिट करते हैं। अब हमने इसको हिट किया, सक्सेसफुली एपीआई कॉल होगी इन ऐड प्रोडक्ट, और कंसोल पे क्या आया अनडिफाइंड। क्योंकि कंसोल पे अनडिफाइंड इसलिए आया क्योंकि हमने अभी क्या किया है, जो हमारा रिक्वेस्ट बॉडी में डेटा आ रहा है उसको हमने पार्स नहीं किया। पार्स मतलब उसको जेसन में कन्वर्ट नहीं किया है। ठीक है, उसके लिए हम लोग को क्या यूज़ करना पड़ता है, बॉडी पार्सर। तो चलिए हम बॉडी पार्सर को इंस्टॉल कर लेते हैं। So B O D Y body P A R S E R parser. तो बॉडी पार्सर को हम लोग इंस्टॉल कर लेते हैं और देखते हैं बॉडी पार्सर को हम लोग कैसे यूज़ करते हैं। तो हर एक रिक्वेस्ट के लिए हम लोग को ये यूज़ करना है, तो हम ये डायरेक्ट ऐप के ऐप में ही लगा देंगे, रिक्वायर करके ऐप में ही लगा देंगे, क्योंकि पूरी ऐप में हमें यूज़ करना है, सब जगह पे पार्स करना है। इंस्टॉल तो हमने कर दिया है, रिक्वायर करना है उसको, और उसके बाद कहाँ गया, सबसे नीचे हुआ। ठीक है, तो इस टाइप से हम लोगों ने क्या करना है, रिक्वायर कर लेते हैं हम लोग। ये देखिए रिक्वायर कर लिया हमने बॉडी पार्सर को, और रिक्वायर करने के बाद क्योंकि ये हमारी, ये सारे हमारे रिक्वायरमेंट्स हैं और उसके नीचे हमारी ऐप है, और हमारी ऐप जैसे कोर्स यूज़ कर रही है वैसे हमारी ऐप क्या यूज़ करेगी, बॉडी पार्सर को भी। कोई भी ऐसी चीज़ जो हर एक रिक्वेस्ट के लिए हमें करनी होती है वो हम डायरेक्टली लिख सकते हैं। तो हमें अभी बस ये वाला पार्ट चाहिए, जेसन में कन्वर्ट कर रहे हैं, क्योंकि हम डेटा किस फॉर्मेट में भेज रहे थे वहाँ से, जेसन फॉर्मेट में। तो जेसन फॉर्मेट में भेज रहे हैं तो अभी सिर्फ हम जेसन को ही पार्स कर रहे हैं। जब हम दूसरे फॉर्मेट्स में भेजेंगे, जैसे कि यहाँ पे अलग और दूसरे ऑप्शंस भी होते हैं, फॉर्म डेटा या यूआरएल एक्सटेंडेड, ये इस तरह का कोई भी डेटा जब हम भेजेंगे तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे, उनको भी पार्स करेंगे, या फिर हम ये भी लिख देते हैं, बाद में हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये होता है हमारा फॉर्म डेटा या दूसरे टाइप ऑफ डेटाज को कन्वर्ट करने के लिए, पार्स करने के लिए, ठीक है। तो ये हमने यूज़ कर लिया बॉडी पार्सर। इस बार जो डेटा आएगा वो पार्स होके तब इस रिक्वेस्ट के अंदर जाएगा। पहले ऐप उसको पार्स कर देगी फिर यहाँ पे आएगा। तो इस बार वो डेटा हमें दिखेगा, इस बार वो ऐसा नहीं बोलेगा कि अनडिफाइंड है डेटा। इस बार हम एपीआई को हिट करते हैं और इस बार हमें डेटा मिला, यूआरएल मिला, नेम मिला, कैटेगरी मिला, सेलर, प्राइस। पहले नहीं मिल रहा था। पहले क्यों नहीं मिल रहा था? क्योंकि हमने पार्स नहीं किया था। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें डेटा को डेटाबेस में सेव करना है, क्योंकि अभी तक हमारा डेटा डेटाबेस बना नहीं है यहाँ पे, क्योंकि हमारा टेस्ट डीबी अभी बना ही नहीं है। वो बनेगा तब जब उसके अंदर कम से कम एक, एक टेबल हो, एक एंट्री तो हो उसके अंदर। तो एंट्री नहीं है तो वो हम लोग कैसे करते हैं, इसको तो हटा देते हैं। तो चलिए, तो mongoose में हम लोग को डेटा अगर सेव करना होता है तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, एक नया मॉडल क्रिएट करते हैं और डॉक्यूमेंट डॉट सेव, देखिए ये रहा यहाँ पे दिया हुआ है, स्कीमा बनाया, स्कीमा की हेल्प से एक मॉडल बनाया। ये दोनों काम हम लोग कर चुके हैं यहाँ पे इस वाली फाइल में। स्कीमा बनाया, मॉडल बनाया और उसको एक्सपोर्ट कर दिया, यानी अब इसको हम कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ ना लिख के हमने कहीं और लिख दिया, बस उसको इंस्टॉल कर लेते हैं, मतलब उसको इंपोर्ट कर लेते हैं। तो ये जो मॉडल हमने बनाया था प्रोडक्ट मॉडल, लिखा कहीं और था दूसरी फाइल में कोई, लेकिन इसको यहाँ पे भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम लोग रिक्वायर कर लेते हैं डॉट स्लैश, हम किसके अंदर है, प्रोडक्ट कंट्रोलर के अंदर है। तो पहले हमें बाहर जाना पड़ेगा। अब हमारे पास कंट्रोल्स, मॉडल्स ये सब है। अब मॉडल्स के अंदर एक ही मॉडल अभी हमारे पास प्रोडक्ट मॉडल। तो इस प्रोडक्ट मॉडल के अंदर हम लोग डेटा सेव कर सकते हैं। तो हमारे पास दो मेथड होते हैं, एक क्रिएट मेथड और एक सेव मेथड। तो इन्होंने किया हुआ है डॉट सेव मेथड। तो सेव मेथड में सबसे पहले हम लोग क्या करना होता है, क्रिएट करना होता है न्यू मॉडल और फिर उसको सेव कर सकते हैं। और फिर फाइंड और ये सब चीज़ें तो हम लगा ही सकते हैं। तो चलिए पहले मैं इसको सेव करा देता हूँ न्यू मॉडल करके, यानी ये जो मॉडल है, ठीक है, यहाँ पे मैंने क्या किया था, इसकी हेडिंग बस क्रिएट कर दी थी। अब वही सेम डेटा मैंने एज अ रिक्वेस्ट अपने यहाँ से ले लिया है यूज़र से। तो वो किसके अंदर है, मेरा रिक्वेस्ट डॉट बॉडी के अंदर, मैंने भी कंसोल करके देखा था, वो रिक्वेस्ट बॉडी के अंदर मेरा डेटा है कंप्लीट। तो अब मुझे एक इंस्टेंस क्रिएट करना है मेरी न्यू प्रोडक्ट। किसका इंस्टेंस क्रिएट करना है, वो प्रोडक्ट मॉडल का।
एक नया इंस्टेंस क्रिएट करना है और उसके अंदर मुझे डेटा पास करना है। कौन सा वाला डेटा? जो मुझे यूज़र से मिला था रिक्वेस्ट बॉडी में। ठीक है, तो मैंने यहाँ डायरेक्ट लिख दिया वो सारा डेटा जो भी था रिक्वेस्ट बॉडी के अंदर। नया इंस्टेंस क्रिएट करने से मतलब है कि मैंने जो हेडिंग क्रिएट की थी, जैसे टेबल होती है ना, उसकी एक हेडिंग हम क्रिएट करते हैं, फिर उसके अंदर पहली एंट्री, तो ये पहली एंट्री है या दूसरी एंट्री या तीसरी एंट्री, ऐसे ही ये एंट्री है। मैंने एक नई एंट्री क्रिएट की और उसके अंदर क्या डेटा रखना था जो यूज़र से मिला था वही मैंने पास कर दिया। अब मैं इसको सेव कर सकता हूँ, तो new product dot new product dot save. इस फंक्शन को क्या करता हूँ मैं, एसिंक बना लेता हूँ, जिससे मैं अभी यहाँ अवेट लगा सकता हूँ। ठीक है, अब मैं इसमें लिख देता हूँ इज सेव्ड। ठीक है, अब अगर ये सेव हो गया होगा, अगर ये सक्सेसफुल हो गया है तो मैं क्या रेस्पॉन्स करूँगा, सेव्ड, नहीं तो नहीं तो मैं रेस्पॉन्स डॉट सेंड कर दूंगा फेल टू सेव। अभी तो सिर्फ मैं स्ट्रिंग में सेव कर रहा हूँ, रेस्पॉन्स कर रहा हूँ, वैसे ऐसे हम करते नहीं है। और यहाँ पे भी रेस्पॉन्स कर रहा हूँ तो इसको मैं हटा देता हूँ, ये वाले रेस्पॉन्स की जरूरत नहीं है। तो सबसे पहले क्या होगा, डेटा आएगा कंसोल पे दिखेगा मुझे, और उसके बाद हम लोग ये सेव हुआ या नहीं ये देख सकते हैं। अब ये क्या एरर दे रहा है, can not use import statement outside a module. ये कहाँ पे यूज़ कर दिया हमने, product model dot G S, product model. अच्छा ये इंपोर्ट कर दिया हमने, ऐसे नहीं करते। Const mongoose equal to require, so इसका मेथड ये है लिखने का। ठीक है, ऐसे करना। ये डीबी का कोड था हमारा कनेक्शन के लिए, इस बार चल जाएगा, इस बार चल गया डीबी कनेक्टेड। और अब चलिए अब देखते हैं हम लोग को क्या रेस्पॉन्स मिलता है। अभी क्लिक किया मैंने और इसने मुझे बोला कि सेव्ड, मतलब सक्सेसफुल रेस्पॉन्स मुझे कर दिया कि डेटा आपका सेव हो गया। तो चल के देख लेते हैं हमारा डेटा सेव हुआ या नहीं, वो कहाँ पे दिखेगा हमारे कॉम्पास के अंदर। तो इस बार हमारा देखो टेस्ट डीबी हमारा बना या ना बना, देखते हैं भाई को रिफ्रेश करके।
बन गया, ये हमारा टेस्ट डीबी बन गया। और इसके अंदर हमने एक टेबल बनाई है प्रोडक्ट्स नाम से, तो ये भी बन चुकी है या नहीं बन चुकी है, बन गई है। और इसके अंदर एक एंट्री भी आ चुकी है हमारी, जिसके अंदर हमारा अंडरस्कोर आईडी जो कि बाय डिफ़ॉल्ट हमें मिलती है, यूआरएल, नेम, कैटेगरी, सेलर, जो जो डेटा हमने वहाँ से सेव किया था वो सारा डेटा हमारे पास आ चुका है। तो अगर हम यहाँ से अब डेटा चेंज करके सेव करते हैं तो वो भी सेव हो जाएगा। तो हमारी एक एपीआई सेव करने के लिए एपीआई बन चुकी है। अब दूसरी एपीआई हम लोग लिखते हैं गेट करने के लिए। तो ये वाली एपीआई है डेटा सेव करने के लिए। अब दूसरी एपीआई हम लिखने वाले हैं डेटा गेट करने के लिए। तो मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट, इस दूसरा फंक्शन लिख लेते हैं गेट प्रोडक्ट्स। अब यहाँ प्रोडक्ट्स लिख रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे प्रोडक्ट्स होंगे, इसलिए कोई मैं एसिंक फंक्शन बना लेता हूँ जो कि रिक्वेस्ट कॉमा रेस्पॉन्स को, इसके दो पैरामीटर्स होंगे। जनरली एपीआई फंक्शन जो होते हैं वो ऐसे ही वर्क करते हैं, रिक्वेस्ट और रेस्पॉन्स पे। और मुझे फाइंड किसके अंदर करना है, प्रोडक्ट मॉडल के अंदर फाइंड करना है। तो जिसके अंदर भी फाइंड करना होता है हम लोग क्या करते हैं, const data equal product model के अंदर फाइंड करना, तो प्रोडक्ट मॉडल के पे हम लोग लगा देंगे डॉट फाइंड मेथड, और इसके अंदर मैं एम्प्टी ऑब्जेक्ट पास कर रहा हूँ। इसका मतलब ये है कि सारा डेटा जो भी इस मॉडल के अंदर है, यानी इस, इस मॉडल से मतलब है इस मॉडल के अंदर जितने भी ये ऑब्जेक्ट हैं सारे हमें रिटर्न कर दो। तो एरे ऑफ ऑब्जेक्ट में सारे मॉडल हमें रिटर्न हो जाएंगे। Module dot export dot get products, तो यहाँ हम लगा देते हैं हमारा अवेट, और अगर हमें डेटा मिल जाता है इफ़ डेटा, क्योंकि ये एक एरे होगा तो इसकी हम लेंथ चेक कर सकते हैं, if array data dot length and that is greater than zero, right. अगर इसमें कुछ डेटा आता है तो हम यहाँ से रेस्पॉन्स कर सकते हैं एक ऑब्जेक्ट बना के। ऑब्जेक्ट के अंदर हम डाल सकते हैं कि कोड 200, कोड 200 का मतलब है कि सक्सेसफुली हिट, और इसमें हम मैसेज डाल सकते हैं एक कि फाइंड सक्सेस, मतलब जो डेटा हम फाइंड कर रहे थे वो सक्सेसफुली हमें मिल चुका है, और जो एक्चुअल डेटा है वो हम यहाँ से रिटर्न कर सकते हैं। तो डेटा इज़ जो हमें डेटा मिला था ये वाला डेटा, इसी को रिटर्न कर देते हैं। अब एक केस ये हो सकता है कि जो हमारा जो डेटा डॉट लेंथ है डेटा डॉट लेंथ अगर इक्वल टू ज़ीरो हो जाता है, data dot length equal to zero होने का मतलब है कि जो हमारा डेटा था, एपीआई तो सक्सेसफुली हिट हो गई है, लेकिन जो हमारे पास डेटा था वो हमारे पास डेटा है ही नहीं हमारे इसमें टेबल में, खाली टेबल है। तो उस केस में भी क्या हो जाएगा कि code four zero four data not found, और मैसेज हम डाल देंगे कि डेटा नॉट फाउंड, मतलब एपीआई तो सक्सेसफुली हिट हो गई बट डेटा नॉट फाउंड। और फिर भी कोई एरर आ जाती है तो सबसे एल्स में हम लोग डाल देंगे रेस्पॉन्स डॉट सेंड, इसमें हम लोग डाल देंगे कोड 500। इसका मतलब होता है कोई सर्वर है कोड रन होने में, सर्वर पे कोई कोड रन होने में एरर आ चुकी है। तो यहाँ लिख हम लिख सकते हैं सर्वर एरर, शॉर्ट में हमने डाल दिया। चाहे तो हम ट्राई कैच भी लगा सकते हैं। चलिए अभी फ़िलहाल वो थोड़ा सा एडवांस काम हो जाएगा, फ़िलहाल हम सिंपली बस CRUD Operation बना रहे हैं। तो जैसे जैसे प्रोडक्ट, प्रोजेक्ट आगे बढ़ता रहेगा वैसे हम थोड़ा इसको एडवांस करते रहेंगे। तो अब गेट की एपीआई हम लोग हिट कर देते हैं। अब ये फंक्शन तो हमने बना लिया लेकिन इसको अभी हमने कॉल नहीं किया है। तो चलिए इसको अब क्योंकि ये पोस्ट का नहीं गेट का मेथड है तो ऐप डॉट गेट इसका यूआरएल हम लोग कर देते हैं गेट प्रोडक्ट्स कर देते हैं, और ये प्रोडक्ट कंट्रोलर के अंदर ही है, बस ये किस नाम से, product controller dot get products के नाम से है, ठीक है। जैसे ही इस सर्वर पे ये रिक्वेस्ट हम भेजेंगे तो ये, ये फंक्शन चलेगा और ये क्या करेगा, प्रोडक्ट मॉडल जो हमारा प्रोडक्ट मॉडल है उसके अंदर से फाइंड करेगा डेटा को और हमें रिटर्न कर देगा। तो चलिए अब इसको, ये तो हमारी पोस्ट की रिक्वेस्ट थी, गेट की रिक्वेस्ट बना लेते हैं। तो गेट की रिक्वेस्ट हो जाएगी H T T P colon slash slash local host colon three thousand one slash है गेट प्रोडक्ट्स, गेट प्रोडक्ट्स और सेंड करने, इसमें कोई डेटा तो भेजना नहीं है। तो देखिए हमारे पास आया कोड 200, मैसेज फाइंड सक्सेस और डेटा हमारे पास आ चुका है। एक ही डेटा सेव किया था, एक ही डेटा हमारे पास आ चुका है। दो डेटा सेव करते तो दो आ जाता, तो अभी हमने एक ही किया तो एक ही हमारे पास डेटा आ चुका है। और इसी टाइप से हम लोग डिलीट की एपीआई और एडिट की एपीआई भी लिख सकते हैं। अब इसमें फर्दर जब इस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाएंगे तो हम लोग और इसमें ये चीज़ें लिखने वाले हैं। तो पहले हम ये ऐड और गेट प्रोडक्ट्स ये इंटीग्रेट करेंगे विद द फ्रंट एंड। दो एपीआई हम लोग बना चुके हैं ऐड करने के लिए डेटा और गेट करने के लिए। अब ये दोनों एपीआई का हम लोग क्या करेंगे, फ्रंट एंड जो हमारा React Js है उसके साथ यूज़ करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे वहाँ पे, और फिर फर्दर इस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाएंगे। डिलीट और ऐड ये सब चीज़ें हम बनाएंगे फिर, और फिर हम लोग लेके चलेंगे ऐड टू कार्ट और इस टाइप से ये चीज़ें।
यूज़र साइन अप लॉगिन ये सब भी हम लोग बनाने वाले हैं फिर नेक्स्ट। तो अब ये वाली जो एपीआई है इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको हम कमेंट भी कर सकते हैं। सो इस वीडियो में हमने सीखा कि हम डेटाबेस को कैसे कनेक्ट करना है, डेटाबेस कनेक्ट करके उसके अंदर एक टेबल कैसे बनानी है, टेबल का भी हेडिंग कैसे बनाना है और उसके अंदर की एंट्री कैसे क्रिएट करनी है। ये सब करने के बाद हमने एक्चुअल में डेटा पोस्टमैन से एपीआई को हिट किया और हिट करने के बाद डेटा सेव किया और सेव करने के बाद हमने गेट करके भी देखा कि हमारे पास एपीआई की हेल्प से गेट करके देखा कि डेटा सेव हुआ या नहीं हुआ। तो एक एरे ऑफ ऑब्जेक्ट के फॉर्मेट में हमको डेटा मिल गया। सो गाइस इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं। आगे फिर हम पहले इन दोनों एपीआई को इंटीग्रेट करते हैं विद द फ्रंट एंड, और इंटीग्रेट करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, फिर चलेंगे अपने आगे और ऑपरेशंस पे, साइन अप, लॉग इन और बाकी फर्दर जो भी ऑपरेशंस में होने वाले हैं। तो इसको थोड़ा सा अभी तो मैंने थोड़ा बेसिक लेवल का कोड लिखा है यहाँ पे, ठीक है। अब इसको हम थोड़ा सा एडवांस लेवल पे लेके जाएंगे, क्योंकि अभी एक साथ ज़्यादा एडवांस लिख दूँगा तो समझ नहीं आएगा, इसलिए मैंने भी थोड़ा सा बेसिक लेवल का कोड लिखा है जिससे आपको समझ में आ जाए। So thank you guys watching this video, और सीरीज़ को फॉलो करते रहिए। पूरा हम ecommerce का एप्लीकेशन सिंपल वाला क्रिएट करने वाले हैं। Thank you for again, thank you.